हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं हूँ Pushpa pushpa real blog channel में आप सभी का एक बार मैं फिर से बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सभी फ्रेंड्स अच्छे होंगे। मैं भी ठीक हूँ फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर मैं तारीख बता देती हूँ। तारीख है आज फ्रेंड्स 19 अप्रैल और दिन है बुधवार का, सुबह के बज रहे हैं छः। मेरी आजकल जो दिन की शुरुआत है वो योगा से ही होती है। जैसे मैं पहले भी ब्लॉग में आप सभी के साथ शेयर कर चुकी हूँ कि लगभग पंद्रह से बीस दिन हो गए हैं मुझे योगा करते करते, योगासन वगैरह से ही, एक्सरसाइज से ही मैं जो है अब अपने मॉर्निंग की सुबह की शुरुआत कर रही हूँ फ्रेंड्स। तो यहाँ मैं बैठ गई हूँ अपने योगा पे और यहाँ पर जो है मैं अपना शुरू कर दी हूँ योगा। नॉर्मल योगा जो हम हर सभी लोग मतलब फ़िलहाल लगभग ये जितने भी योगा मैं शुरू में बैठ कर कर रही हूँ, ये सारे योगा जो है, योगासन जो है मेरी फ्रेंड्स, मेरी सिस्टर्स करती हैं, जो कि बत्तीस बार फॉर्मूले में ही आता है। और आगे ब्लॉग में मैं बताने वाली हूँ, आज मैं आप सभी के साथ वो दो योगा बताने वाली हूँ जिसके बारे में मैंने लास्ट अपने ब्लॉग में शेयर किया था। वो कौन से खास दो योगा है, योगासन है जिन्हें कर कर हम अपनी पेट से जुड़ी सारी समस्याओं को ठीक कर सकते हैं। तो ब्लॉग में लास्ट तक बने रहिएगा, मैं ज़रूर आप सभी को आज वो योगासन बताने वाली हूँ। क्योंकि फ्रेंड्स क्या होता है ना, नॉर्मली ये सारी योगा, ये योगा जो मैं कर रही हूँ, ये सारे एक्सरसाइज जो है हम एक दूसरे को देखकर ही सीख जाते हैं और ये नॉर्मली सभी लोग कर रहे हैं। क्योंकि वेट लॉस जर्नी आजकल जो है बहुत ज़्यादा ही है, क्योंकि भारी शरीर को हल्का करने वाला प्रोसेस यूट्यूब पर वायरल हो रखा है, कैसे करना है, क्या करना है, वो तो सब आप सब देख रहे हैं। लेकिन क्या बत्तीस बार फॉर्मूले से आप अपने शरीर की गंभीर से गंभीर समस्या का निवारण कर सकती हैं? तो हाँ जी फ्रेंड्स, बिल्कुल कर सकते हैं। वही आसन मैं आज आपके साथ शेयर करने वाली, क्योंकि मैं जो है बत्तीस बार फार्मूला अपनाई हूँ। हाँ मैं अपनाई हूँ, लेकिन मैं वेट लॉस के लिए नहीं अपनाई हूँ, ये मैं पहले ही बताई थी आपको। मैं अपने शरीर की कुछ समस्याओं को ठीक करने के लिए अपनाई हूँ। तो चलिए ज़्यादा बात ना करते हुए मैं फर्स्ट आपको स्टेप दिखा रही हूँ। ये फर्स्ट जो है आसन है जो मैं अपने पेट के लिए कर रही हूँ। तो देख लीजिए, पेट में, पेट से जुड़ी सारी समस्या का निवारण होगा इस जो है आसन को करने से। और इस, इस आसन का जो नाम है वो है पवन मुक्ता आसन। पवन मुक्ता आसन फ्रेंड्स, ये एक ऐसा आसन है जो कि आप ना इसे मॉर्निंग में ही करेंगे और सिर्फ इसे खाली पेट ही करना होता है। फ्रेंड्स, खाने के बाद इसे नहीं किया जाता है, एक बार और बता देती हूँ मैं, इसे खाली पेट मॉर्निंग में ही किया जाता है। और इस तरीके से अपने घुटनों को अपने टमी के ऊपर, पेट के ऊपर दबाते हुए और गर्दन को अपने घुटनों तक पहुंचाना होता है। मेन इसमें यही है फ्रेंड्स। और एक चीज़ और मैं यहाँ पर क्लियर करूँगी, इस आसन को करने में आपको छः से सात दिन का टाइम लगेगा। छः से सात दिन के बाद ही आपको इसका बेस्ट रिजल्ट दिखेगा और आप एक दिन या दो दिन में इस तरीके से घुटनों तक अपनी गर्दन को नहीं पहुँचा पाएंगी। मुझे भी कम से कम छः दिन का समय लगा था इस तरीके से अपने घुट गर्दन को घुटने पर पहुँचाने में। तो ये था मेरा फर्स्ट आसन, इस, जिसका मैं एक बार और नाम बता देती हूँ, पवन मुक्ता आसन, जो कि खाली पेट किया जाता है और पेट की सारी समस्याओं का इस आसन को करने से जो है निवारण मिलता है। इस आसन को आप कम से कम कंटिन्यू पंद्रह दिन करेंगी तो आपको बेहतर रिजल्ट मिलना शुरू हो जाएगा। पेट से जुड़ी जितनी भी समस्या है आपकी धीरे धीरे जो है वो ठीक होने लगेगी। उसके बाद मेरी फिर यही जो है नॉर्मल एक्सरसाइज हो गई है, देख सकते हो आप, बाजू के लिए, कंधों के लिए और अपने हथेलियों के लिए, उंगली के लिए, इस तरीके की नॉर्मल क्लपिंग एक्सरसाइज इस तरीके से करने से हमारी हथे की, हथेलियों की नसें खुलती हैं और जो उंगलियों में पेन वगैरह होता है वो सब नहीं होता है। तो क्लपिंग एक्सरसाइज भी बेस्ट है, यदि आपकी हथेलियों में और उंगलियों में दर्द रहती है तो आप इस तरीके से कर सकते हैं। और उसके बाद फिर ये नॉर्मल एक्सरसाइज हमारे कमर के लिए होती है, रीढ़ की हड्डी के लिए और कमर के लिए मुझे ये बेस्ट लगती है। और इस तरीके से फ्रेंड्स मैं जो है मॉर्निंग में अभी आधे घंटे का एक्सरसाइज करती हूँ, कोई काम नहीं, बस उठने के बाद में फ्रेश अप वगैरह होकर और मेरे हस्बैंड जा चले जाते हैं ऑफिस, उनके लिए हल्का फुल्का कुछ बनाना होता है तो वो बना देती हूँ, नहीं तो वो वो भी आजकल जो है ब्रश कर कर फ्रूट खाकर ही चले जाते हैं। और फिर मैं लग जाती हूँ अपनी एक्सरसाइज में। और अभी जो है मॉर्निंग का टाइम है, खिड़की दरवाजे खोल कर ही मैं एक्सरसाइज करती हूँ। फ्रेंड्स देख रहे हैं मेरे पर्दे कितने अच्छे हिल रहे हैं, मतलब मॉर्निंग में ना आजकल गर्मी में बहुत अच्छी हवा चलती है, तो वही है, मैंने खिड़की दरवाजे खोल कर ही मैं कभी भी अपने जो है एक्सरसाइज करती हूँ। और चलिए हो गया मेरा एक्सरसाइज, ज़्यादा नहीं, मतलब आधे घंटे में मैं जितना कर पाऊँ उतना मैं करती हूँ फ्रेंड्स एक्सरसाइज। और आधे घंटे के बाद मतलब तीस मिनट में मैं जितना कर पाऊँ। हाँ, लेकिन जो खाली पेट मुझे जो पवन मुक्ता आसन करना होता है वो मैं डेली करती हूँ, डेली करती हूँ। बाकी एक्सरसाइज थोड़ा मैं कम कर दूँगी, वो चलता है मेरे को, लेकिन मुझे अपने पेट की समस्या को ठीक करना है, इसलिए मैं ज़्यादा कर कर वही आसन ज़्यादा ज़्यादा करती हूँ जिस जिसका मुझे ज़रूरत है। फ्रेंड्स एट्टी परसेंट बीमारी जो है हमारे पेट से शुरू होती है। जब हमारा पेट ठीक रहेगा तो हमारे शरीर की जो प्रॉब्लम है वो ऑटोमेटिकली ठीक होना शुरू हो जाएंगी, मेरा ये मानना है। और मुझे तो बत्तीस बार फार्मूला अपनाकर सच में बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। उसके बाद फ्रेंड्स देखिए मैंने कर लिया था ब्रश, एक्सरसाइज के बाद मैं करती हूँ ब्रश, और ब्रश के बाद फिर मैं यहाँ पर आ जाती हूँ अपने किचन में, तो ले लेती हूँ कोई भी फ्रूट, कोई भी फ्रूट, ज़रूरी नहीं है फ्रेंड्स कि जो है कोई एक ही फ्रूट आप खाएं, बिल्कुल नहीं, जो आपके घर में फ्रूट हो वो आप खाइए। तो आज मैं जो है ब्रश के बाद देखिए स्ट्रॉबेरी खाने वाली हूँ। स्ट्रॉबेरी फ्रेंड्स मेरा वेरी फेवरेट फ्रूट है, मुझे बहुत पसंद है। इसका टेस्ट जो है खट्टा मीठा होता है। और ये मैं ब्रश के बाद पहले लूँगी पानी, और पानी के बाद मैं स्ट्रॉबेरी को खाऊंगी। सुबेरे फ्रेंड्स या तो मैं एक बनाना खा लेती हूँ, जो भी फ्रूट्स मेरे पास हो, पास होते हैं, या तो फिर एक मैं जो है कीवी खा लेती हूँ या चीकू खा लेती हूँ। बनाना भी हमारे पेट के लिए, कोई भी फ्रूट हमारे पेट के लिए यदि आप मॉर्निंग में खाली पेट खाते हैं फ्रूट्स तो उसका अलग ही बेनिफिट आपको देखने को मिलेगा। तो बस वही है, यहाँ पर मैं कुकड़ू मुकड़ू आसन में बैठकर पानी पी रही हूँ और पानी को सिप सिप कर कर पीती हूँ फ्रेंड्स। मैं कोई हैवी ड्रिंक नहीं ले रही हूँ, कोई मतलब ऐसा कोई गर्म पानी के साथ जीरा पानी, अजवाइन पानी, ये सब मैं कुछ नहीं ले रही हूँ, क्योंकि मैं पहले भी बताई हूँ मैं वेट लॉस नहीं कर रही हूँ, मैं नॉर्मल बत्तीस बार फार्मूला अपनाई हूँ, सिर्फ अपने थोड़े से मतलब शरीर की समस्याओं को ठीक करने के लिए। और फ्रेंड्स सच में योग जो है वो वरदान है हमारे जीवन के लिए, बहुत अच्छा योग। नॉर्मल है, स्वस्थ हैं, हेल्दी हैं, तो भी मैं कहूँगी कि आप बत्तीस बार फार्मूला फॉलो कीजिए, एक्सरसाइज कीजिए मॉर्निंग में कम से कम बीस मिनट अपने आप को दीजिए, सच में इसका गजब का रिजल्ट मिलेगा और इससे आप सेहतमंद रहेंगे, स्वस्थ रहेंगे, हेल्दी रहेंगे। और फ्रेंड बस जैसे ही मैंने जो है अपना नाश्ता वगैरह कंप्लीट किया। मॉर्निंग में चाय वगैरह सब छोड़ चुकी हूँ, मैं कुछ नहीं पीती हूँ, मैं नॉर्मल पानी पीकर कोई एक फ्रूट ले लेती हूँ और उसके बाद फिर मैं लग जाती हूँ अपने घर के कामों में। बेदू उठ गई थी तो उसको ब्रश वगैरह मैंने करा दिया और ब्रश वगैरह कराकर उसको भी मैंने दे दिया था बनाना, क्योंकि उसे बनाना ज़्यादा पसंद है और वो खाली बनाना बनाना के बाद उसको मैं जो है मिल्क दे दी हूँ। आजकल चॉकलेट मिल्क ज़्यादा पी रही है वो, तो वो दे दी हूँ मैं उसको और वो बैठी है अभी और बस मैं लग गई हूँ अपने मॉर्निंग के काम में। और फ्रेंड्स मॉर्निंग के काम जो झाड़ू पोछा डस्टिंग वाला है मैं पहले की तरह मतलब नहीं करती हूँ, एकदम मैं इस चीज़ को भी मैं मतलब सफाई वाले काम को भी मैं एक्सरसाइज के तरीके से ही करती हूँ, ताकि ये सोचकर नहीं करती हूँ कि काम कर रही हूँ, एक्सरसाइज कर रही हूँ ये सोचकर करती हूँ। मैं ना मॉर्निंग का काम एक से डेढ़ घंटे में, बहुत से बहुत दो घंटे में सारा काम मेरा कंप्लीट हो जाता है। तो मैं सारा काम अपना कंप्लीट कर कर देखिए नहा ली हूँ, नहा कर अपने घर के मंदिर में पूजा कर ली हूँ। फ्रेंड्स घर मॉर्निंग का योगा और उसके बाद घर की साफ़ सफाई, उसके बाद नहाना, नहाने के बाद तो फिर मेरा दिल करता है कि भगवान के पास में पाँच से दस मिनट के लिए ज़रूर खड़ी हूँ, तो साफ पूजा मैं ज़रूर करती हूँ। तो पूजा पाठ हो गया, सूर्य देवता का जल हो गया और उसके बाद मैं क्या लेती हूँ फ्रेंड्स, तो अभी लगभग बज रहे हैं साढ़े नौ और अभी मैं जो है ये चीनी और नमक का घोल बनाकर ये जो ड्रिंक मैं ले रही हूँ, ये बहुत ही अच्छा है, गर्मियों के लिए बेस्ट ड्रिंक है। गर्मियों के समय में हमें चक्कर आना, घबराहट होना, ये सारी प्रॉब्लम लेडीज़ों में आम होती है। तो इससे बचने के लिए आप इस तरीके से चीनी और नमक का घोल बनाकर ठंडे पानी में मॉर्निंग में पीजिएगा तो बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। दिन भर में चार से पाँच गिलास मैं पी लेती हूँ। और अब चलिए देख लीजिए कि मैं बत्तीस बार फार्मूला जो फॉलो कर रही हूँ तो अच्छे से ही फॉलो कर रही हूँ फ्रेंड्स, ऐसा नहीं सिर्फ योग आसन वगैरह ही एक्सरसाइज कर रही हूँ, बिल्कुल नहीं, मैं खाने पीने का भी बहुत ध्यान रख रही हूँ अपना। तो यहाँ पर एक हेल्दी सा मैं नाश्ता बनाने जा रही हूँ। सूजी को दही के साथ आधे घंटे पहले मैंने भिगो दिया था और उसमें मैंने खूब सारा सब्जी डाला, जितना भी वेजिटेबल्स मेरे पास था, प्याज, आलू, खीरा, पत्ता गोभी, कड़ी पत्ता वगैरह डालकर मैंने देखिए मिक्स कर कर और इसमें मैंने जीरे का और जो है कड़ी पत्ते का और जो काली राई होता है उसका तड़का लगा दिया था। और ये है अप्पा पेन, अप्पे स्टैंड में मैं बना रही हूँ देखिए हेल्दी सा बत्तीस बार फॉर्मूले में खाने वाला सुपर हेल्दी नाश्ता। और ये देखिए मेरे अप्पे बनकर तैयार हो गए हैं, एकदम कम ऑयल में बने हुए बना हुआ ये नाश्ता आपके शरीर के लिए भी हेल्दी है और खाने में तो टेस्टी है ही, प्लस आप ऑयल फ्री है, मतलब नाम मात्र इसमें ऑयल लगता है और फ्रेंड्स ये हेल्दी सा नाश्ता तैयार हो जाता है। तो ये खाने के लिए भी टेस्टी है और आपके शरीर के लिए भी हेल्दी है। फ्रेंड्स मैं नाश्ते के बाद या खाने के बाद बिल्कुल लेटती नहीं हूँ, बिल्कुल बैठती नहीं हूँ और आप भी ऐसा बिल्कुल मत करिएगा क्योंकि मेन कारण हमारे शरीर में, पेट में बीमारियों का यही हो जाता है कि हम खा पी कर आराम से लेट जाते हैं, सोचते थोड़ा आराम कर कर फिर करेंगे, ऐसा बिल्कुल नहीं करती हूँ मैं। खाने के बाद में देखिए कपड़े मेरे हो गए थे तो मैं लेकर आ गई हूँ छत पर। इससे मेरा क्या हुआ, थोड़ा सा मेरे एक्सरसाइज भी हो गया, थोड़ा टहलना भी हो गया और मेरे कपड़े भी सुखा दिए मैंने। उसके बाद मैं आ गई हूँ फ्रेंड्स नीचे। नीचे आने के एक घंटे के बाद का क्लिप है ये। दोपहर का खाना रेडी हो चुका है, तो देख सकते हो आप मेरी बत्तीस बार फॉर्मूले में मेरी ये थाली में कौन सी कैसे खाती हूँ। तो फ्रेंड्स एकदम सिंपल सोबर खाना खाती हूँ मैं, बिना मिर्च मसाला। कोशिश होती है कि एकदम सिंपल सादा खाना हो और गर्मी के दिन में तो वैसे भी मिर्च मसाला ज़्यादा नहीं अच्छा लगता है। तो मैंने मसूर की दाल बनाई है और उसको मैंने कड़ी पत्ता जीरे के साथ तड़का दिया है और खूब सारा सैलड लिया है मैंने। रायता बनाया है खीरे का और प्याज का रायता है और दो रोटी। इसको मैं जो है बत्तीस बार फॉर्मूले के साथ खाऊंगी फ्रेंड्स और अपनी बच्ची को भी खिलाऊंगी। और उसके बाद फिर मैं रूम में आ गई हूँ और सारे काम निपटा चुकी हूँ फ्रेंड्स। तो जब सारे काम निपट जाते हैं तो फिर मैं इस तरीके से वज्र आसन में बैठ जाती हूँ। इस आसन को वज्र आसन कहते हैं और ये एक ऐसा लोता आसन है जिसे हम खाने के बाद करते हैं। खाने के बाद इस आसन को किया जाता है और इसका भी बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता है। खाना ईजिली पचता है और आपकी पेट से जुड़ी सारी समस्या इससे भी ठीक होती है। तो चलिए मिलती हूँ एक अच्छे से वीडियो के साथ। ब्लॉग कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।